बातें करने में कुछ नहीं जाता। आत्मा अमर है। अरे महाराज, आत्मा तो अमर है, हमने थोड़ा सा आपको छेड़ा तो आप तो पूरे के पूरे अमर हो गए, हैं, मरने मारने पे उतारू हो गए। थोड़ा सा समझना इस बात को। भगवान सबका भला चाहता है, ये बाहर लिखा रहता है, अंदर सिर्फ हिंदू अलाउड है। ये कमाल कैसे हो जाता है? तो कृष्ण कह रहे हैं कि अर्जुन, तू ना शौक करने योग्य मनुष्यों के लिए शौक करता है, तू दुख उनके लिए पाल रहा है हे अर्जुन, जिनके लिए दुख पालने का कोई कारण नहीं है। तो तू दुख तो गलत लोगों का पाल रहा है, गलत कारण से पाल रहा है, खुद दुखी हो रहा है, और पंडितों सी बातें कर रहा है जैसे बहुत बड़ा ज्ञानी हो गया हो। लेकिन मेरे मुंह से सुन ले कि पंडित जन यानी ज्ञानी ऐसा नहीं करते। दो बातें स्पष्ट समझ लेना। अधिकांश शास्त्र, अधिकांश ये जितने भी पंडित मौलवी पादरी हैं, ये भी ज्ञानियों सी बात करते हैं, लेकिन ज्ञानी नहीं है, बातें करते हैं ना। क्योंकि यह संभव ही नहीं है कि हम न सुधरें, हमारा मन न सुधरे और बाहर की परिस्थितियां सुधर जाए, ये संभव नहीं है। ये ज्ञान की बात है। ये आश्रय, ये आश्वासन बांटना, ये आशीर्वाद देना और कह देना कि तुम्हारा भला हो जाएगा, तुम ये करो, ये अज्ञान की बातें हैं। तो दो तरीके की बातें हैं। एक ज्ञान की बात है, बड़ी सीधी है कि भाई आप में ये ये सुधार ले आओ, आपका सब कुछ बदल जाएगा। ये बात तो हमारे समझ में आती है। भाई हमारा चश्मा खराब है तो मैं चाहे मंत्र पढ़ लूं, चाहे धागा पहना दूं, चाहे इसको अंगूठी पहना लूं, चाहे हर सोमवार को मंदिर ले जाऊं, चश्मा ठीक नहीं होगा। उसके लिए तो चश्मे को ठीक करना पड़ेगा। सीधी सी बात है, इसमें कहीं कोई डिस्प्यूट नहीं है। लेकिन कोई मनुष्य सुधरना चाहता नहीं है ना। कोई इसलिए सोमवार नहीं कर रहा है कि प्रभु मेरी ईर्ष्या खत्म कर दो ना, कोई नहीं कर रहा है। मुझे कुछ दे दो या पड़ोसी का कुछ छीन लो, है ना। तो ये अज्ञान की बात है। सो कृष्ण कह रहे हैं कि तू ना शौक करने योग्य मनुष्यों के लिए शौक करता है और पंडितों से वचन को कहता है, बड़ी बड़ी बातें करता है और बिहेवियर एकदम तुच्छ है तेरा। बातें तुम बड़ी बड़ी करते हो, लेकिन तुम्हारी बातों से तुम्हारा बिहेवियर मैच नहीं खा रहा है। तो सुन अर्जुन, तू मुझसे पूछ रहा था ना कि श्रेष्ठ मनुष्य क्या करते हैं, ये बताओ।
तो श्रेष्ठ मनुष्य जो जीवित है उनके लिए भी दुख दर्द नहीं पालते, कभी दुखी नहीं होते किसी को देखकर, चाहे कितने ही कष्ट में हो। कृष्ण क्या कह रहे हैं कि श्रेष्ठ मनुष्य जिनके प्राण चले गए हैं उनके लिए भी, और जिनके नहीं गए हैं उनके लिए भी पंडित जन शोक नहीं करते। इस बात को कृष्ण आगे कई श्लोकों में टुकड़े टुकड़े में समझाएंगे। लेकिन कोई मर रहा है, कोई मर गया, कोई जिंदा है और कोई मरने वाला है, यह दुख का रत्ती भर कारण नहीं है, कृष्ण कह रहे हैं। और तू दुख पाल रहा है, तेरे मरने का भी दुख पाल रहा है, कौरवों के मरने का भी दुख पाल रहा है। लेकिन अर्जुन मेरी बात सुन, अर्जुन मेरी बात सुन, न तो ऐसा ही है कि मैं किसी काल में नहीं था। पगले, ऐसा नहीं है कि मैं किसी काल में नहीं था, आज से दस हजार वर्ष पूर्व में नहीं था, पचास हजार वर्ष पूर्व में नहीं था, ऐसा नहीं है, ये अज्ञान है। और न तो ऐसा है कि मैं किसी काल में नहीं रहूंगा, और ऐसा भी नहीं है कि आगे कोई ऐसा वक्त आएगा जब मैं नहीं रहूंगा, ये तेरा अज्ञान है। और न तो ऐसा है कि ये राजा लोग नहीं थे, और न ऐसा है कि ये राजा लोग नहीं रहेंगे। तो कृष्ण कह रहे हैं कि न तो ऐसा ही है कि मैं किसी काल में नहीं था, तू नहीं था, अथवा ये राजा लोग नहीं थे, और न ऐसा ही है कि इसके आगे हम सब नहीं रहेंगे। जैसे जीवात्मा की इस देह में बालकपन, जवानी और वृद्धावस्था होती है, वैसे ही अन्य शरीर की प्राप्ति होती है। उस विषय में धीर पुरुष मोहित नहीं होता। अब इस बात को थोड़ा ठीक से समझ लेना। हालांकि बेहतर तो ये है कि जैसे जैसे कृष्ण आगे बढ़े इसी बात पे, वैसे वैसे हम समझे तो समझना आसान हो जाएगा, क्योंकि ये समस्या अर्जुन की अकेले की नहीं है, ये समस्या सभी की है और कई शास्त्रों और धर्मों की भी है कि अरे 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 मैं मर जाऊंगा, अरे अरे ये मर जाएगा, अरे मैं इसको मार डालूंगा, है ना, और बड़ा गुनाह हो जाएगा। कृष्ण कह रहे हैं ये तो सब नॉर्मल है, है ना। बड़ा ही नॉर्मल है अर्जुन, इसमें जरा भी ज्ञान की बात नहीं। तू जो बात कह रहा है उसमें रत्ती भर ज्ञान की बात नहीं, तो बड़ा ऊंचा और गहरा वाक्य है। वैसे बात बड़ी ही साधारण है, लेकिन चूंकि हमारी कंडीशनिंग है, हमने सुन रखा है, इसलिए शुरुआत में थोड़ी तकलीफ जा सकती है। सो मैं इस श्लोक को आगे बढ़ाता हूं, बजाय कि यहां पर समझाने के। यहां पर कृष्ण इतना ही कह रहे हैं कि मैं भी था, तू भी था, ये राजा लोग भी थे, दस हजार वर्ष पूर्व भी थे, पचास हजार वर्ष पूर्व भी थे और आगे भी रहेंगे। तो ये कोई ऐसा विषय नहीं है जिसकी कोई भी अक्लमंद आदमी चिंता करे कि ये नहीं रहेंगे, मैं नहीं रहूंगा, ये हो जाएगा। ये कोई भी ज्ञानी बात नहीं करता ऐसी। तो तू और जिन भी शास्त्रों की तू दुहाई दे रहा है, दोनों ये गलतफहमी दूर कर लो कि ज्ञानी लोग ऐसी बातें नहीं करते, वे ऐसा दुख दर्द नहीं पालते। ये बड़ी ही साधारण बात है, आना जाना लगा रहता है, जैसे मनुष्य कपड़े बदलता है, है ना, तो निकालने वाले कपड़ों के लिए रोता नहीं है, वैसे ही मनुष्य शरीर भी बदलता है, उसके लिए ज्ञानी लोग रोते नहीं हैं।
My Life in My Words, Krishna, a research-based story of Krishna's entire life. I am the mind, the master key to achieve anything you want. DeepTalks Bhagavad Gita by Deep Trivedi. 18 chapters of wisdom by the renowned author Deep Trivedi. Available on atmanestore.com and all other leading bookstores and e-commerce sites.